इस गणतंत्र जुड़िए MD Classes के साथ रेलवे की संपूर्ण तैयारी के लिए। railway ALP का कंप्लीट कोर्स जिसमें सीबीटी वन और सीबीटी टू आपको मिल रहा होगा या पूरा आपको मिलेगा सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपए में। तो देर किस बात की, अभी डाउनलोड करिए MD Classes का ऑफिशियल ऐप या दिए गए नंबरों पर व्हाट्सएप करें। नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल पे। आशा करते हैं कि सब शानदार, ठीक और बढ़िया चल रहा होगा। रेलवे पे लगातार दबाव बनाया जा रहा है कि किसी भी हाल में जो वैकेंसी जिन्होंने इतनी कम मात्रा में निकाली है पिछले छह सालों के बाद, अब इस वैकेंसीज को बढ़ाने का परम कर्तव्य उनका है ही। और साथ ही साथ जो इसमें एज रिलैक्सेशन नहीं दिया गया है, टेक्नीशियन की भर्तियाँ नहीं दी गई हैं, उस पर भी उन्हें काम करने की आवश्यकता है। लेकिन हाल ही में आरआरबी जम्मू के वेबसाइट पर ऑफिशियल railway ALP का कंप्लीट नोटिफिकेशंस की जो पीडीएफ है वो अपलोड करी गई है और लगभग सभी रेलवे की वेबसाइटों से हम इस वाले फॉर्म को भर सकते हैं। बहरहाल अभी आपको फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब तक वैकेंसीज का जो भी ब्यौरा है वो हमारे सामने नहीं आ जाता तब तक सही तरीके से सही जोन से फॉर्म अप्लाई करना वाकई में बेहद मुश्किल होगा। इस महीने के आखिरी तक का हम थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं। इसके बाद जैसे ही हमारे पास वैकेंसीज बढ़ने के सभी ब्यौरे सामने आ जाएँगे, मैं खुद आपके सामने बच्चों वीडियो बना दूँगा कि आप अगर इस जगह के हैं तो आपको ये जोन चुनना चाहिए और यहाँ से फॉर्म भरना सबसे ज्यादा लाभदायक रहेगा। हुआ क्या था कि पिछली भी बार जब 2018-19 में भर्तियाँ आई थी एलपी की, ग्रुप डी की, एनटीपीसी की, तो मैक्सिमम बच्चों ने जो जॉब छोड़ी वो ज्यादातर उसका सबसे बड़ा कारण रहा था जोन गलत होने की वजह से। वो घर से इतनी दूरी दूरी पर उन्हें जॉब मिल रहा था कि वहाँ से आ पाना जा पाना बड़ा मुश्किल सा हो रहा था। और वो सब कुछ वैकेंसीज के हिसाब से भी नहीं डिपेंड करता कि नहीं यहाँ भर्ती सबसे ज्यादा है तो किसी भी हालत में यहीं से भर लो। तो मेरी यही आपसे गुजारिश है, जैसा कि बच्चा अब करता है कि जब तक कोई वीडियो ना बन जाए तब तक फॉर्म नहीं भरता है, आप भी थोड़ा धैर्य रखिएगा, लेकिन पढ़ाई को कहीं ना कहीं सारे में आप सोचते रहिए कि कैसे मुझे पढ़ाई करनी है, क्या प्लान बनाना होगा, किस हिसाब से आगे चलना होगा, ताकि जैसे ही वैकेंसीज बढ़े आप पे किसी तरीके का अचानक से बर्डन ना पड़े। आज के इस वीडियो में बच्चों हम जानेंगे ALP में जो नोटिस आई है उसके हिसाब से पैटर्न में बहुत बड़ा बदलाव हुआ है और ये मैक्सिमम बच्चा ने तो देख लिया होगा, लेकिन इस बदलाव की वजह से अब हमें किस सब्जेक्ट पे ज्यादा फोकस करना चाहिए, कैसे एनटीपीसी वाले बच्चों ने बेहतर स्कोर करके स्टेशन मास्टर तक की पदवी हासिल करी थी, कैसे ALP 2018 में बच्चों ने बेहतर स्कोर किया था, अच्छे-अच्छे पदों पर है, और कैसे यहां पर टेक्नीशियन के पदों के थ्रू हम लोग इस चीज को मेहनत कर सकते हैं। अभी तक ALP का जो देखा जाएगा तो छप्पन सौ छियानवे पद है। 20 जनवरी से फॉर्म ALP ने शुरू कर दिए थे, 19 फरवरी तक भरे जाएँगे। फरवरी के ही पहले सप्ताह में आप में से मैक्सिमम बच्चा फॉर्म भर सकता है।
क्या वैकेंसीज बढ़ेंगी, बच्चों के साथ अन्याय को? तो ऐसा लग रहा है कि वैकेंसीज बढ़ने के चांसेस काफी ज्यादा हैं, क्योंकि लोको एसोसिएशन भी इस चीज में बिल्कुल दबाव डाल रहा है रेलवे के ऊपर कि हमारे पास लोगों की संख्या कम है। लोको पायलट पे लगातार प्रेशर है 12 से 20 घंटे जॉब करने का, जो कि बिल्कुल तरीके से निराधार है। इस पे जरूर काम करना चाहिए। और अभी अभी आपने देखा एक वीडियो भी बनाया हुआ जिसमें यह बताया है कि आरआरबी जम्मू की तरफ से, मुंबई की तरफ से नोटिस आई है, जहां पर इस बात को बताया गया कि जो भी टीचर्स चाहते हैं, जो भी कोचिंग संस्थान चाहते हैं कि भाई आके बात करें चेयरपर्सन से, वो आइए, हम और आप मिलके बात करेंगे और समझेंगे कि वैकेंसीज में मिसकंसेप्शन कहां पे रह रहा है। मैंने टीचरों के लिए भी और बच्चों के लिए भी हिदायत दी है कि उस वाले नोटिस के हिसाब से अब कैसे आगे काम करना होगा। चलिए अब आते हैं, सारी बातों को थोड़ा ध्यान से समझते हैं। सबसे पहले तो कौन सा बच्चा अभी तक का फॉर्म को भर सकता है अभी लेटेस्ट नोटिस के हिसाब से। जनरल वाला बच्चा 18 से 30 तक बीच होना चाहिए, ओबीसी वाला 18 से 33 साल के बीच होना चाहिए, एससी वाला बच्चा 18 से 35 साल के बीच होना चाहिए और एसटी वाला बच्चा 18 से 35 साल का होना चाहिए। रेलवे ने यहां पर भी बच्चों के साथ धोखा कर दिया, जिस पे शायद अभी कोई आवाज नहीं उठा रहा है, क्योंकि ये डेट ऑफ बर्थ 1 जुलाई 2019 से ले रहा है। अब आप सोचो 1 जनवरी से लेने वाली डेट को अगर वो जुलाई ले रहे हैं तो ऑलरेडी 6 महीने जो बच्चे की इस डेट ऑफ बर्थ में पड़ा होगा वो तो इस, इस वाले कंपटीशन से बाहर हो गया। इस पे भी एज रिलैक्सेशन का मुद्दा तो हमें चाहिए ही चाहिए। साथ ही साथ अगर रेलवे इसमें बदलाव कर सकता है, अगर उसके लिए संभव है तो ये बदलाव को वो जरूर से जरूर करे, अन्यथा बच्चों की भारी भीड़ की वजह से रेलवे को अपनी मांगे खुद माननी पड़ जाएंगी। इसके बाद अभी तक कौन सा बच्चा फॉर्म भर सकता है और पहले भी यही बच्चा भर सकता था, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ALP में फॉर्म बच्चा वही भर सकता है जिसने आईटीआई करा होगा, जिसने डिप्लोमा करा होगा या जिसने बी या बीटेक करा होगा। लेकिन अगर आप कंप्यूटर साइंस से हैं या सिविल से हैं तो फॉर्म को नहीं भर सकते। इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई है, लेकिन फिर भी कौन बच्चा फॉर्म भर सकता है कौन नहीं भर सकता, इसके ऊपर भी मैं डिटेल वीडियो बहुत जल्द लेकर आने वाला हूं, जिससे आप सभी की मैक्सिमम कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। अब आइए एक बार मुझे जरूर कमेंट करके बताइए कि आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने आईटीआई किया है, वो सभी बच्चा आईटीआई जरूर कमेंट करिएगा। ऐसे कितने मेरे साथी हैं जिन्होंने डिप्लोमा करा है, वो सभी साथी डिप्लोमा जरूर कमेंट करिएगा। और बीटेक वाले कितने साथी हैं वो बीटेक जरूर करिएगा। आईटीआई वाले बच्चे अपने ट्रेड का भी नाम बताते रहेंगे, जैसे कि ज्यादातर संख्या या तो इलेक्ट्रीशियन की होती है या आपके पास फिटर की होती है या मैकेनिकल वाले बच्चों की संख्या ज्यादातर होती है बीटेक वाले में। चलिए, तो ज्यादातर संख्या में मुझे आईटीआई वाले बच्चों की भीड़ यहां पर ज्यादा दिख रही है। और मैक्सिमम जगहों पर देखा जाए तो बच्चा आईटीआई करता भी इस वजह से है क्योंकि उसे ALP में जाना है, और डिप्लोमा और अगर बीटेक है तो हमारे लिए एक शुभ अवसर है कि हम ALP में जाके अपने सपने को पूर्ण कर सकते हैं। एक अच्छी खासी सैलरी ALP में आपको देखने को मिलती है, जिससे आपको काफी ज्यादा राहत मिलेगी सभी चीजों पे।
और रेलवे में नौकरी करने का मतलब होता है, जैसे जब बहुत सारे बच्चे मिलते हैं, बात होती है तो प्रेशर तो है, और कोई ऐसा डिपार्टमेंट नहीं है बच्चों जहां पर प्रेशर ना हो। लेकिन रेलवे की खास बात यह है कि आपको जो पर्क्स मिलते हैं, यानी जो सैलरी इंक्रीमेंट है या आपको जो एक्स्ट्रा यहाँ पर चीजें मिल रही हैं कि टिकट मिल रहा है, आने जाने का फ्री है, वो सभी चीजें काफी ज्यादा लुभावती हैं। इसलिए रेलवे में बच्चा थोड़ा सा ज्यादा इंटरेस्टेड भी होता है। बाकी हिंदी भाषी क्षेत्र वाला बच्चा जिसकी इंग्लिश कमजोर है, जो बच्चा उतना बेहतर जाके शहर में नहीं पढ़ाई कर पा रहा है, तो वो रेलवे के लिए उसके पास एक बेस्ट ऑप्शन होता है, जहां पर हर ग्रामीण बच्चा रेलवे की तैयारी को अपना सबसे पहला ऑप्शन चुनना होता है। अब यहां पर यह फॉर्म तो आप भर पाएंगे कि नहीं भर पाएंगे, ये चीज को समझ गए हैं। railway ALP का पेपर तीन चरणों में होता है। तीनों चरणों को एकदम ध्यान से समझिएगा, और अगर आपको नहीं ध्यान है तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा, जिसमें सबसे पहला चरण सीबीटी वन होता है, जिसको सिर्फ क्वालिफाई करना है। इसके नंबर नहीं जुड़ते हैं आपकी मेरिट में, इसके नंबर्स का है कितना भी आ जाए आपसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन चूंकि कंपटीशन इतना ज्यादा हाई है, आपको यहां पर इतना बेहतर स्कोर करना पड़ेगा ताकि आने वाले परीक्षाओं में आप इसके लिए बेहतर कर पाइए। ये सीबीटी वन होता है। सीबीटी टू जो आपके पास होता है वो दो चरणों में होता है। सबसे पहला पार्ट यही खतरनाक है। क्यों? क्योंकि इसी वाले सीट से आपकी मेरिट बनती है फाइनल में कि भाई सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ। दूसरा पार्ट भी जो कि ट्रेड का है, जिसमें आपको 35% नंबर लाना होता है, पास हो जाएंगे आप। इसके बाद फिर साइको होता है, ये बात की चीज है, पहले तो मुझे इसी पे फोकस करना है। जितना मेहनत आपको यहां करनी है ना, उतना ही मेहनत यहां भी करनी है। और ये आपने सुना भी होगा कि प्री जब 2018 आप उठा के देखेंगे ना, तो ऐसे बच्चे बहुत मिलेंगे जिन्होंने खूब मेहनत किया लेकिन प्री ही क्वालिफाई नहीं हो पाए। सोचो बेसिक साइंस इंजीनियरिंग उन्हें रटा हुआ था कि ये कर देंगे वो कर देंगे, हर फॉर्मूले याद थे, सारी चीजें याद थी, प्री नहीं क्वालिफाई हो पाया क्योंकि प्री को हल्के में ले लिया। अब आप खुद सोचो जहां पर वैकेंसीज कम होंगी, अगर हम उस जोन से हैं, खास करके इलाहाबाद, पटना, गोरखपुर, यहां की कट ऑफ कितनी हाई जाती है। अभी जब वैकेंसीज बढ़ेंगी तो मैं कट ऑफ के ऊपर भी वीडियो एक बना दूंगा, ताकि आपको एक कम से कम ये टारगेट तो मिल जाए कि मुझे पढ़ना कितना होगा, कैसे पढ़ना होगा, क्या टारगेट लेकर चलना होगा, ताकि आप उस हिसाब से मेहनत कर पाइए। अदरवाइज आप सोच रहे होंगे कि 75 नंबर का होगा, चलो 40 नंबर ले आएंगे, 50 नंबर ले आएंगे, भैया उससे कुछ नहीं होने वाला। बहुत कम ऐसे जोन होंगे जहां पर इतनी कम कट ऑफ जाने की होती होगी। अब पार्ट ए को समझिए जिसको आपको क्वालिफाई करना है। उससे पहले ALP की क्लासेस बच्चा मैं MD classes पर शुरुआत कर रहा हूं, क्योंकि अब बहुत सारे ऐसे बच्चों की मांग है, लगातार मैसेज आते हैं कि सर पढ़ाइए पढ़ाइए, कोई क्लास लीजिए। आज रात 9 बजे अभी तक का ALP के नंबर सिस्टम के जितने भी क्वेश्चन आए होंगे ना, वो सब करने वाले हैं, और नंबर सिस्टम से 5 से 6 क्वेश्चन मिनिमम आते हैं। ये आप छोड़ नहीं सकते। आपको ये बात अच्छे से पता है कि अगर ALP में सिलेक्शन चाहिए तो भाई नंबर सिस्टम चाहिए ही चाहिए होगा, और अगर MD classes है तो ALP या रेलवे में सिलेक्शन कितना आसान है ये बच्चा उनसे पूछेगा जिनका ऑलरेडी सिलेक्शन रेलवे में हो चुका होगा। तो 9 बजे MD classes पे जरूर आएगा, सभी प्रीवियस हम लेके चलेंगे। ये बच्चा आपका ALP का सीबीटी वन है। मैथ्स 20 क्वेश्चन आएगा, 25 क्वेश्चन रीजनिंग, 20 क्वेश्चन साइंस और 10 question current affair general awareness.
ये दोनों मिला के 45 48 चलता रहता है, कभी मैथ्स के 20 होंगे, कभी मैथ के 27 हो जाएंगे। अभी आप लोगों ने शायद मैक्सिमम बच्चे ऐसे थे जिन्होंने पेपर प्रीवियस ईयर सॉल्व ही नहीं किया, सोचो कितनी बुरी बात है। अब उन्हीं के लिए मैं प्रीवियस ईयर लेकर आ रहा हूं ताकि ये तो समझ पाओ कि रेलवे में क्या पढ़ना है। बच्चे कुछ भी पढ़े चले जा रहे हैं, कोई खूब ज्यादा ज्योमेट्री लगा रहा है कि खूब क्वेश्चन आएगा, कोई खूब अलजेब्रा लगा रहा है कि खूब क्वेश्चन आएगा, और पता ही नहीं कि ज्योमेट्री अलजेब्रा से इतने कम क्वेश्चन आएंगे, मात्र एक या दो आ गए तो ठीक है, नहीं तो वो भी नहीं। ये हालत है। तो पहले सिलेबस समझना होगा कि क्या पूछा जाता है, क्या नहीं पूछा जाता है। ये समझ पाए, 75 क्वेश्चन होंगे एक घंटे में, वन बाई थ्री की नेगेटिव होगी और इसके 15 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा सीबीटी 2 के लिए। अब सीबीटी 2 में जो पहला होगा मैथ होगा, जहां प्री में 20 आता था यहां 25 हो जाएगा, लेकिन यहां भी 25 से 30 चलता रहेगा। अगर मैथ्स बढ़ेगा तो रीजनिंग कम हो जाएगा, रीजनिंग बढ़ेगा तो मैथ्स कम हो जाएगा। कहोगे गुरुजी ऐसा क्यों होता है? ऐसा इस वजह से होता है बच्चा क्योंकि मैथ्स के बहुत सारे टॉपिक रीजनिंग कवर कर देता है और रीजनिंग के बहुत सारे टॉपिक मैथ्स में आ जाते हैं। अब इसीलिए दोनों मिल जाते हैं आपस में कि कभी मैथ्स ज्यादा देखने को मिल जाता है, कभी रीजनिंग ज्यादा देखने को मिल जाता है। फिर बेसिक साइंस इंजीनियरिंग 40, ये स्कोर बढ़ाता है बच्चों का। यहां फिजिक्स आती है, न्यूमेरिकल्स होते हैं, तो बच्चों के पास कठिन गलत होने के चांसेस कम होते हैं। और जैसे हम लोगों ने अभी बेसिक साइंस इंजीनियरिंग को 2018 में पढ़वाया था, अब वही चीज यहां पर करने वाले हैं। मैं आपको जल्द ही मिलाने वाला हूं जो बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग पढ़ाएंगे और बेस्ट पढ़ाएंगे। बस इस चीज को मान लेना कि आप जैसे बेसिक साइंस इंजीनियरिंग यहां पढ़ रहे होंगे शायद आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलने वाला। एक क्लास करके जरूर देखिएगा। अगर मैं कह रहा हूं तो आपको इस बात का विश्वास तो होना चाहिए कि यार टीचर में दम तो होगा जो भी बेसिक साइंस इंजीनियरिंग कराने वाले होंगे। इसके बाद करंट अफेयर्स 10 क्वेश्चन, और जो सबसे बड़ा बदलाव है बच्चा वो यही है कि मेंस में करंट अफेयर्स नहीं आएगा। हाँ बिल्कुल, सीबीटी 2 का जो पहला पार्ट है उसमें करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस जो 10 क्वेश्चन था वो नहीं आएगा इस बार, पहले आया करता था। लेकिन क्वेश्चन की संख्या 100 है और आपके पास 90 मिनट है, वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग। इसका मतलब अब इसमें, इसमें या इसमें क्वेश्चंस की संख्या बढ़ जाएगी। अब मुझे इन्हीं तीन टॉपिक पे इतना फोकस करना है ना कि कुछ हो ही ना पाए। अगर इसके बारे, अगर मैंने इसके बारे में पूछा तो एकदम सिलेक्शन मेरा हो ही जाए। अब देखो कैसे ऑफिशियल जरा देख लो, ये मैंने 2018 की नोटिस शायद खोली है, हाँ 2018 है बच्चा ये। इसमें आप जब देखोगे तो थोड़ा क्लियर भैया जरा बच्चों को दिखा दीजिए। इसमें आप जब देखोगे तो जो दूसरा स्टेज है इसका जो पार्ट 1 होता है, 100 क्वेश्चन आपके पास पूछे जाएंगे इस पार्ट 1 में। यहां पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि 100 क्वेश्चन आपके पार्ट 1 में आएंगे, ठीक है। यहां पर देखो आपके पास 100 क्वेश्चन पार्ट 1 में आएंगे और ये 90 मिनट का पेपर होगा। लेकिन अब आप जब देखोगे आगे तो पिछले वाले में यानी 2018 में सब्जेक्ट क्या थे, मैथमेटिक्स, रीजनिंग, बेसिक साइंस और जनरल अवेयरनेस। अब जब यही चीज मैं आ जाता हूं 2024 वाले नोटिस पे, यहां देखो आपके पास है तो वही सारी चीजें कि भाई 90 मिनट होगा, 100 क्वेश्चन आएंगे, पार्ट बी में 75 क्वेश्चन होगा, 60 मिनट होगा, ये तो वही सारी चीजें हैं। लेकिन यहां पर जब आप सिलेबस में आएंगे तो मैथ्स है, रीजनिंग है, बेसिक साइंस है और यहां पर सीधे पार्ट बी दे दिया, यानी करंट अफेयर्स का मामला हटा दिया गया है।
ये सबसे बड़ा मेजर चेंजेज है और मुझे ऐसा लगता है कि इस बार कट ऑफ हाई सिर्फ इस वजह से जाएगी क्योंकि जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस में करंट में कभी-कभी बच्चा 10 में से सिर्फ 4 सही कर पाता था या 5 सही कर पाया या 2 ही सही कर पाया। अब तो वो जब चीज है ही नहीं तो मैथ में फुल स्कोर कर सकते हैं बिल्कुल, रीजनिंग में फुल कर सकते हैं बिल्कुल, बेसिक साइंस क्योंकि मैक्सिमम आप देखोगे यहाँ पे मैंने बेसिक साइंस का खोला, आप खुद ही देख लो, लाइन है, ज्योमेट्रिक फिगर्स है, वर्क पावर एनर्जी है, स्पीड है, सिंपल मशीन है, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी है। मैक्सिमम आपको जो मिलेगा वो फिजिक्स का चैप्टर मिलेगा। यहां पर भी बच्चा पूरा स्कोर करता है, ज्यादातर 30, 32, 38, 35 ऐसे चलते स्कोर, 25, 28 भी आता है। तो अब स्कोर ज्यादा होगा, कट ऑफ ज्यादा बनने के चांसेस होगा इस बार ALP में, क्योंकि करंट अफेयर्स हटा दिया गया। और जीके जीएस तो आपको पता है इतना ब्रॉड सिलेबस है कि अगर कुछ भी पढ़ लो, चाहे जितना पढ़ लो, लेकिन कॉन्फिडेंस पूरा आना कहीं ना कहीं मुश्किल रहता है। तो ALP वाले बच्चों सावधान हो जाइए, क्योंकि अब आपको और ज्यादा कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी सिलेक्शन के लिए, और अब वही टीम चुनना जिससे आपका सिलेक्शन 100% सुनिश्चित हो पाएगा। अब इन सब चीजों के बाद जरा देखिए किस किस एग्जाम, किस किस आपको जो है वो सब्जेक्ट पे ज्यादा फोकस करना होगा जहां से सफलता सुनिश्चित हो पाएगी। सबसे पहले मैथ्स, प्री में 20 क्वेश्चन से 22 क्वेश्चन रख लो। अच्छा, मेंस में आप यहां पर कितना रख लो, 25 से लेके 30 क्वेश्चन, प्री में भी 20 से 25 रखो। अब सोचो ये प्री और मेंस दोनों में आ रहा, और इसको जब मैं आपको खुद करा रहा हूंगा तो मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा बेहतर कुछ होगा। और जब हम किताब लेकर इस पे आएंगे फरवरी के पहले दूसरे सप्ताह में, वहां से प्रैक्टिस करना, पूरा जिम्मेदारी ये मेरी है। मैथ्स की कुछ भी नहीं छूटेगा, कहीं से भी सिलेक्शन नहीं रुकेगा मैथ्स की वजह से। रीजनिंग प्री में भैया 25 से लेकर 28 क्वेश्चन और मेंस में भी 25 से लेकर 28 क्वेश्चन। कौन पढ़ा रहा है बताने की आवश्यकता नहीं है, ALP में खुद सेलेक्टेड, यूपी में ऑल इंडिया में 5वीं रैंक चंदन सर, तो यहां भी मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है कि नंबर रुकेंगे। इसके बाद साइंस और बेसिक साइंस, इसमें मैं आपको बहुत जल्द मिलाने वाला हूं ऐसी शानदार फैकल्टी से जिससे आप कहेंगे कि साइंस और बेसिक साइंस की जिम्मेदारी मेरी यहां पर MD classes पे खत्म हो गई। मतलब ये परफेक्ट टीम मैं आपको देने वाला हूं ALP के लिए। और रेलवे की बात है तो मैं किसी भी तरह से ये नहीं चाहूंगा कि 1% की भी कमी रह जाए जिससे बच्चे का सिलेक्शन रुके। बाकी टेक्निकल आपने देखा भी होगा कि गेट में 8 बार क्वालिफाइड टीचर मेरे पास हैं जो कि टेक्निकल आपको पढ़ा रहे होते हैं, उनसे भी मिलाऊंगा क्योंकि अभी ज्यादा आपको वहां पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। अभी से बेसिक साइंस पढ़ सकते हो क्योंकि वो भी प्री में कवर हो जाएगा, क्योंकि वहां पर भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो सब आएगा। अभी से मैथ पढ़ो, रीजनिंग पढ़ो, साइंस पढ़ो और बेसिक साइंस, बस इस पे इतना फोकस रखो ना कि 2-3 महीने में पहले तो पूरा सिलेबस निपटा दो और उसके बाद सिर्फ रिवीजन, सिर्फ प्रैक्टिस सेट, और उसके बाद जैसे पेपर अनाउंस हो तो हम कह पाए कि लाओ पेपर 75 में से कितने क्वेश्चन करने हैं ये बताओ। ऐसी हालत आपकी आ जानी चाहिए, फिर मजा आएगा ना सिलेक्शन में और फिर मजा आएगा कि आपकी बेहतर रिजल्ट आने में। अब मैंने एक वीडियो बच्चा बनाया था जहां पर मैथ के कितने सब्जेक्ट्स, कितने टॉपिक से कितने क्वेश्चन आने हैं डिटेल में बनाया था, हजारों बच्चों ने उसको देखा है।
कहा भी था आपसे, वादा भी किया था कि इसकी जो पूरी पीडीएफ होगी मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, सॉरी आपके एप्लीकेशन पर डाल दूंगा। तो ये MD classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। यहाँ पर जब आप सिलेबस वाले सेक्शन में आएंगे, यहाँ पर सिलेबस वाला मिलेगा। थोड़ा सा बच्चों को क्लियर दिखा दीजिएगा। ये MD classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। जब यहाँ पर आप सिलेबस वाले सेक्शन में आएंगे ना, तो पहले ही नंबर पर आपको मिल जाएगा ALP का मैथ टॉपिक वाइज पीडीएफ। सारे टॉपिक मैंने बड़े डिटेल से समझाया है कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आने वाले हैं और आपको कैसे इस पे मेहनत करनी है ताकि बेहतर रिजल्ट ला पाइए। और ये मुझे देने की आवश्यकता क्यों पड़ी, ये आपको अच्छे से पता है। मैंने बताया भी था उस दिन कि मैंने कई सारे ऐसे लोगों के वीडियोस देखी कि मैथ में ऐसे ऐसे टॉपिक पढ़ा रहे हैं जहां से कभी क्वेश्चन आए भी नहीं है, और फिर ये होता है कि भाई क्या यहां से क्वेश्चन आएगा, और बच्चा उसको पढ़ भी रहा है क्योंकि उसे भी नहीं पता कि यार यहां से क्वेश्चन बनते हैं या नहीं बनते। पहले ये समझो कि कहां से क्वेश्चन आते हैं। ये पूरा 2018 का एनालिसिस करा हुआ है, इसके हिसाब से पढ़ोगे तो फोड़ कर एक परीक्षा में आओगे, जहां पर आप देख भी सकते हो नंबर सिस्टम से 709 क्वेश्चन लिखे हुए हैं। अब समझ लो इसकी क्या वैल्यू होगी। तो MD classes के ऑफिशियल एप्लीकेशन पर जाइएगा, सिलेबस वाले सेक्शन में पीडीएफ मिल जाएगा। नहीं मिलता है पीडीएफ, इन दोनों नंबरों पर व्हाट्सएप कर लीजिएगा, ये भी आपको बता देंगे कि कैसे पीडीएफ को डाउनलोड करना है। वैसे बड़ा सिंपल है, गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, MD classes ऑफिशियल सर्च करिए, सिलेबस वाले सेक्शन में पीडीएफ देख लीजिए। बाकी उसी के बगल में एक प्रीवियस ईयर सेक्शन भी पड़ा हुआ, वहां पर भी हम ALP के सारे पेपर्स बहुत जल्द ऐड कर देंगे, तो आपको वहां से भी फायदा मिल जाएगा। इसके अलावा नंबर सिस्टम की महत्वपूर्णता अब आप समझ चुके हैं। आइए रात में 9 बजे धमाल मचाते हैं आज ही, और खूब ज्यादा समझते हैं कि ALP क्या है, कैसे कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैथ पूरे नंबर आ गए ना, रीजनिंग पूरे नंबर आ गए बच्चा, तो सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। इस चीज को मान लेना और अपने आप को किसी भी तरीके का कमजोर मत समझना कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। अरे जब आपके पास बेहतर टीम, बेहतर कंटेंट और बेहतर रणनीति होगी और आपके अंदर मेहनत करने की ऊर्जा होगी तो सिलेक्शन क्यों नहीं होगा और कैसे नहीं होगा। हर तरह से सिलेक्शन होगा, हर जगह से सिलेक्शन होगा। बस अपने ऊपर फोकस रखिएगा और अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखिएगा कि चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे इस बार ALP में अपने जाने का सपना पूरा करना है और उसको पूरा करने के लिए MD classes के साथ मैं दिन रात एक करने को तैयार हूं। जितना मेहनत वो टीम करेगी उससे कई गुना मेहनत मैं खुद करूंगा, ताकि इस बार जैसे ALP का सीबीटी वन हो या सीबीटी टू हो तो कोई ना कह पाए कि मुझे सीबीटी टू की तैयारी करनी है या नहीं करनी, सर कितने कट ऑफ जाएंगे, सर कितना नंबर आएगा, सब कुछ यहां से क्लियर होने वाला होगा। दूसरी चीज, आप में से मैक्सिमम बच्चों को पता है, मैं बहुत समय से कह रहा हूं कि मैं ALP किताबें लेकर आऊंगा, किताबें लेकर आऊंगा, और 26 तारीख को हम लॉन्च भी करने वाले थे। लेकिन सबसे बड़ा दिक्कत है कि वैकेंसी इतनी कम है कि कुछ भी चीज अंदर से सेटिस्फाई नहीं हो रही है। इस वजह से जो किताबों की सारी चीजें करनी थी, यानी चेकिंग करना था, कंसेप्ट देना था, उसमें थोड़ा सा लेट हो गया। और ये हमारे लिए भी एक बड़ा लॉस है क्योंकि बहुत सारे बच्चे पहले से इंतजार कर रहे थे। अब ये किताब जब तक हम कंप्लीट करेंगे फरवरी उस समय हो जाएगी, यानी फरवरी का 8 से 10 तारीख, तब ये किताबें लेकर आएंगे। और जब आपको ये किताब मिलेगी तो मार्केट में सबसे अलग, सबसे ज्यादा कंटेंट के लिए बेहतर और एकदम एग्जाम रिलेवेंट मिलेगी, जैसा कि हमेशा देते आए। आप इंतजार करिएगा, रात में 9 बजे मिलिए आज शानदार सेशन में। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।
इस गणतंत्र जुड़िए MD Classes के साथ रेलवे की संपूर्ण तैयारी के लिए। railway ALP का कंप्लीट कोर्स जिसमें सीबीटी वन और सीबीटी टू आपको मिल रहा होगा या पूरा आपको मिलेगा सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपए में। तो देर किस बात की, अभी डाउनलोड करिए MD Classes का ऑफिशियल ऐप या दिए गए नंबरों पर व्हाट्सएप करें।